अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Anilas dining. कैसे हैं आप सब? आज मैं लाई हूँ बहुत ही मज़ेदार daal chawal की रेसिपी, जिसे मैं बनाऊंगी अपने पंजाबी स्टाइल से। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन टेबल स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है। कुछ मैंने साबुत गरम मसाले लिए हैं। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च और हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला भी मैं एंड पे यूज़ करूँगी। एक पाव मैंने chicken लिया है और दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज कट किए हैं और वन टेबल स्पून इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट जाएगा। और ये मैंने दो टमाटर लिए हैं और इनको कट कर लिया है। इसी तरह मैंने तीन से चार टेबल स्पून दही लिया है। एक गिलास चावल भी मैंने भिगो के रख लिए हैं और इसी तरह मैंने एक पाव दाल भी धो के दो घंटा पहले इसको भिगो दिया था। मैं इसे प्रेशर कुकर में बनाऊंगी। तो मैंने हाफ़ कप जो है इसमें ऑयल डाला है और ऑयल गर्म होने के बाद मैंने इसमें अपने प्याज शामिल कर दिए हैं। प्याज गोल्डन होने के बाद मैं इसके अंदर जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है वो शामिल कर रही हूँ और इनकी भुनाई हम अच्छी तरह कर लेंगे क्योंकि फिर लहसुन की स्मेल भी अपने जो है वो ख़त्म करनी होती है। तीन मिनट के बाद अब मैं इसके अंदर टमाटर भी जो है वो शामिल कर दूँगी। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से हम भून लेंगे और फिर इसके अंदर हम अपने स्पाइसेस जो हैं वो ऐड करेंगे। काली मिर्च और पिसा हुआ जो गरम मसाला है उसके अलावा तमाम चीज़ें जो हैं वो मैं इसमें शामिल कर दूंगी। उनका हम बाद में यूज़ करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी एंड पे कि हम किस टाइम पे उनको डालेंगे। अब मैं chicken भी इसके अंदर शामिल कर देती हूँ और अब हम chicken का कलर चेंज होने तक इसको भी इसके अंदर भूनेंगे। मैंने लाल मिर्च जो है वो कम यूज़ की है क्योंकि मैं ज़्यादातर इसको काली मिर्च में बनाऊंगी, उससे इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। अब मैंने दही भी इसमें शामिल कर दिया था और अब मैं इसके अंदर पानी ऐड करके इसको प्रेशर कुकर में टाइम दूंगी। एक गिलास पानी डाल के सेवन मिनट्स का टाइम दे देते हैं। आप देख सकते हैं कि chicken अच्छी तरह गल गया है। अब मैं बोटियों को बाहर निकाल लूँगी। अब मैं दो गिलास पानी इसमें शामिल कर रही हूँ और इसी मसाले में हम जो है वो अपनी दाल को गलाएंगे। मैं दाल को भी प्रेशर कुकर में ही जो है वो गलाऊंगी और वेट हिलने के बाद मैं इसको दस मिनट का टाइम दे दूंगी। chicken को मैंने इसीलिए पहले बाहर निकाल लिया है क्योंकि मैं उसकी हड्डियां जो हैं वो उसकी अलहदा कर लूँगी और उसका गोश्त जो है वो मैं अलहदा कर लूँगी। और अब मैंने जो chicken जो है हड्डियों से अलहदा किया है उसको मैं दाल के अंदर शामिल कर दूँगी। अब हम दाल और chicken को भी अच्छी तरह से मिक्स करके इनको इकट्ठा भी हम दस पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे। और इस तरह से देखें मैं दाल को और chicken को थोड़ा थोड़ा जो है वो घोट लूँगी। घोटने से ये दाल और chicken जो है वो आपस में यकजान हो जाएगा।
और फिर बहुत अच्छा टेस्ट बन के सामने आएगा। अब मैं काली मिर्च और जो गरम मसाला है उसको एक पानी में मिक्स करके अपनी दाल में शामिल करूँगी ताकि ये पूरी दाल में एक जैसा जो है वो मिक्स हो जाए। अब हम दाल का तड़का तैयार कर लेते हैं। ये मैंने पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है, तीन चार टेबल स्पून। ये कुछ मैंने साबित जो है लाल मिर्चें इसमें डाली हैं और थोड़ा सा ज़ीरा डाला है और मैं हाफ़ टी स्पून जो है इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करूँगी। और इस तरह से हमारा तड़का रेडी हो गया है। आप भी बिल्कुल इसी तरह से दाल को रेडी कीजिएगा। आप जो chicken है वो बोनलेस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने हड्डियों समेत इसलिए यूज़ किया है क्योंकि हड्डियों का भी एक फ्लेवर होता है जो कि हमारी दाल को बहुत ही टेस्टी बनाता है। तो चलिए अब मैं अपना बहुत ही कलरफुल सा जो तड़का मैंने तैयार किया है वो दाल में डाल देती हूँ। चावलों के लिए जो पानी रखा था वो भी बॉयल हो गया है। अब मैं इसके अंदर जो है वो अपने चावल डालूँगी। चावल डालने के बाद मैं इसके अंदर जो है टू टेबल स्पून नमक ऐड करूँगी। कुछ ही टाइम बाद जब हमारे चावल जो है वो फूलने लगे और इस तरह से बबल्स बनने लगे तो फिर समझें कि ये रेडी हैं। अब मैं एक स्ट्रेनर में डाल के इनको स्ट्रेन कर लूँगी। झटपट से हमने कर लिए ना अपने चावल भी रेडी और दाल भी रेडी। अब दो से तीन मिनट के लिए मैं इनको दम दे दूँगी। फ्लेम आपने बिल्कुल लो रखना है। तीन मिनट के बाद देखें माशाल्लाह से चावल कितने ज़बरदस्त रेडी हुए हैं। बिल्कुल खिला खिला सा चावल बना है हमारा और बहुत लंबा लंबा चावल बना है। और दूसरी तरफ हमारी दाल भी रेडी हो चुकी है। इसके ऊपर हम सब्ज़ मिर्चें और सब्ज़ धनिया डाल के इसको गार्निश कर लेंगे। तो माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि कितने ज़बरदस्त हमारे daal chawal रेडी हुए हैं और खुशबू भी बहुत ही ज़बरदस्त फैली हुई है। तो आप भी ज़रूर मेरे इसी पंजाबी स्टाइल के साथ daal chawal बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपके daal chawal कैसे बने हैं। अब मैं एक प्लेट में सर्व करके आपको दिखाऊंगी कि daal chawal हमारे कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। एक सर्विंग प्लेट में मैं इस तरह से राइस जो है वो डालूंगी। daal chawal सलाद और अचार के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप लंच टाइम में या डिनर टाइम में किसी भी टाइम आप इसे बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने राइस इसमें सेट कर लिए हैं और अब मैं एक साइड पे दाल भी जो है इसमें डाल दूंगी। वैसे तो आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप रोटी पसंद करते हैं या राइस। तंदूर की रोटी के साथ भी इस दाल का बहुत मज़ा आता है और पराठे के साथ भी ये दाल बहुत अच्छी लगती है। ये आपकी मर्ज़ी है कि आप क्या पसंद करते हैं, राइस या रोटी। तो चलिए थोड़ा सा सैलड भी सेट कर देते हैं और इस तरह से मैंने अपनी सर्विंग प्लेट जो है वो रेडी कर ली है। थोड़ा सा अचार भी इसमें शामिल कर दिया है। तो माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह कितनी ज़बरदस्त प्लेट हमारी रेडी हुई है। आप भी मेरे इस पंजाबी स्टाइल के daal chawal को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट इसका बहुत टेस्ट आएगा और बच्चे और बड़े तो वैसे सभी इसको शौक़ से खा लेते हैं। आप इसे ज़रूर बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए।
तो हमेशा की तरह एक अच्छी सी बात के साथ वीडियो का एंड करते हैं। इंसान जब कुछ बुरा करता है तो दाएं बाएं आगे पीछे अच्छी तरह देख लेता है, बस ऊपर नहीं देखता। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।